हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे चना की दाल और सहजन की सब्ज़ी। सहजन की सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और मैंने बहुत ही अलग तरीके से बनाया है। सहजन की सब्ज़ियाँ खाने से हड्डियों में दर्द नहीं होता है, कई बीमारियों में सहजन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और बहुत ही टेस्टी बना है। ये हमने तीन सब्ज़ी मिक्स करके बनाया है। इसके लिए हमने ये तोरी ले ली है और ये हरी मिर्च ले ली है, टमाटर ले लिया है, चने की दाल हमने भिगो दिया था, इसे भी हमने ले लिया है। और ये रहा सहजन, ये हड्डियों के लिए बहुत ही लाभदायक है और इसे हम इस तरह से पहले छील लेंगे। देखिए हमने ऐसे ऐसे पूरे छील लेना है, एक एक करके, थोड़ा थोड़ा करके। सहजन को पहले छील लें, फिर ऐसे बीच बीच से कट लगाएँ, छोटे छोटे कट में आप कर सकते हैं। इस सहजन को हमने छील लिया है। अब हमने ये तोरी ले ली है। अब तोरी को हम इस तरह से छील लेंगे क्योंकि इसके बहुत ही सॉफ्ट छिलके थे। आप नहीं भी छीलते, नहीं भी हम छीलते तब भी ये बहुत ही अच्छा बनता सब्जी, लेकिन मैंने कहा थोड़ा सा छील लेते हैं। इसको छील लिया है और पीछे पीछे से हमने इसे कट कर दिया है। कट करने के बाद इसे हमने गोल गोल करके काट लिया है। ये हमने सारे तोरी काट ली है। अब इसका हम मसाला तैयार करेंगे। ये हमने मिक्स मसाला ले लिया है, इसमें धनिया जीरा सब मिक्स पिसा हुआ है और ये थोड़ी सी हल्दी ले ली है और इसमें हमने थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया और ये है कलर वाला लाल मिर्च, काश्मीरी लाल मिर्च। इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। और इसमें हमने ये पानी डाल दिया है। अब इस तरह से हमने सारी सब्जियां काट ली, मसाला भी तैयार हो गया हमारा। अब हमने कढ़ाई गैस पे रख दी है और उसमें हमने तेल डाल दिया है। थोड़ा सा इसमें हमने जीरा डाल दिया है, आधा चम्मच से कम मेथी दाना डाल दिया है और इसमें हम हींग डाल देंगे। आप इस तरह से सब्जी बनाइए, बहुत ही टेस्टी बना था। और ये हमने हरी मिर्च डाल दी है। अब ये सारी चीज़ों को हम पहले भून लेंगे। ये हम सारी चीज़ों को भून लें। फिर इसमें हमने दो लाल मिर्च डाल दी है। थोड़ा सा तीखा बनाएगा, चटपटा, तो बहुत अच्छा लगेगा सब्जी ये। और ये हमने मसाले को, हरी मिर्च को भून लिया, लाल मिर्च को, और जो हमने मसाला को घोल के रखा हुआ था वो हमने इसमें डाल दिया है और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे और स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे।
और इसे भी हमने मिक्स कर लिया है। मसाला हमारा अच्छे तरीके से भुन गया है। अब इसमें हमने लास्ट में टमाटर डाल दिया है और इसे भी हम अच्छे तरीके से पका लेंगे। थोड़ी देर ढक देंगे टमाटर ताकि अच्छे तरीके से गल जाए। और इसे भी हम मिक्स करेंगे मसाले के साथ। और ये देखिए हमारी मसाले तैयार हो गए हैं अच्छे से। अब इसमें हमने चने की दाल डाल दी है और मसाले के साथ मिक्स करेंगे। और इसमें हमने तोरी डाल दी है और सहजन एक साथ ही हमने इसमें डाल दिया है इसे। और इसे हम मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। और फिर इसमें हमने थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है कलर के लिए। आधे चम्मच के लगभग डाल दिया हमने और इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसे हम थोड़ी देर ढक के रख देंगे ताकि जो तोरी है वो पानी छोड़ता है। देखिए तोरी में से कितनी पानी निकला और इसे हम फिर से चलाएँगे। चने की दाल है, इसको पहले से आप भिगो दीजिएगा दो तीन घंटे के लिए। भिगोने के बाद तब आप इस तरह से कढ़ाई में बनाएँगे। और इसमें हमने तोरी भी डाली, तोरी बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा है कि तोरी इसमें गया कहाँ। अच्छे तरीके से गल गया है, इसमें थोड़ा सा पानी हमने और डाल दिया है ताकि चने की दाल अच्छे से गल जाए। और इसे हमने ढक दिया है, ढकने के बाद इसे हमने पका लिया है। और ये देखिए हमने एवरेस्ट का मसाला थोड़ा सा डाल दिया है और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे जो एवरेस्ट का मसाला डाला है। और ये हमारी देखिए ढक दिया, ढकने के बाद देखिए निकाला है और सहजन की सब्ज़ी हमारी तैयार हो गई है। अब इसे हम अपने बाउल में निकालेंगे। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाएँ, वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी। और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और देखिए हमारी कितनी अच्छी स्वादिष्ट फ़ायदेमंद सब्ज़ी तैयार हो गई है। इसे आप कमेंट में बताइएगा कि सहजन की सब्ज़ी कौन-कौन खाता है और आपके शहर गांव में इसे क्या कहते हैं सहजन को। बहुत ही परफेक्ट, बहुत ही अच्छी सब्ज़ी तैयार हो गई है। आप सहजन के इस टाइम आप सहजन ज़रूर खाइए क्योंकि ये हड्डियों को मजबूत करता है, कैल्शियम से भरपूर है। और इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। धन्यवाद।